नमस्ते गाइस रेक्शन चट्नी में आपका सुवागत है मैं हूँ सुभम मुदट और आज हम बात करने वाले एक ऐसे सक्स के बारे में जो सिर्फ भारत में ही नहीं भारत के बाहर भी अभी फिलाल काफी ट्रेंडिंग और काफी मसूद चल रहे हैं साइध ही कोई ऐसा वंदा हो या व्यक्ति हो जिनके जवान पे अभी एक नाम ना हो वो है आचारिय धिरेंद्र सास्तुरी जिसको हम बागेसवर धामबाले के नाम से भी जानए और यह अभी फिलाल काफी ट्रेंडिंग में चल रहे हैं इनका बेवागी वक्तत्वा रखना क पाउंटर अटैक करना और एक हिंद्पुग के ब्रैंड एमबसेटर के रूप में आज इनको देखा जा रहा है कि इनका काफी सारा कॉंट्रवर्शी महराष्ट्र में हो मद्यपरदेश में हो राजिस्थान में हो या फिर रिसेंटली अभी बिहार में हो इनके करारा जव निंगा से उन लोगों को जवाब दिया है यह टॉपिक के बारे में आज हम नोगों डिसक्रस करने वाले हैं क्या धिरेंदर सास्त्री वाके ही एक सादो संथ है या फिर यह है दो आज कि पर यह का बारें है यह वीडियो को वक्त को बर्वाथ ना किये हुए इस वीडियो पर हम लोग आगी चलते हैं तो धिरंदर सास्त्री को अगर देखा जाये तो दिन परती दिन इनका जो फॉल्वर से यह काफी एक हाई स्पीड में बढ़ रहा है और लोगों के मन में इनको लेकर काफी आस्ता का भाव भी बना हुआ है अगर मैं पर्सनली कहूं तो मेरे दिल में भी उनके लिए एक आस्ता भाव उत्फण हो चुका है मैं भी उनके उपर आकरसित हूं कि उनका जो व्यक्तित्व है उनके बोलने का तरीका है और हिंदुत्व के बारे में जो वह जो इस प्रेट कर रहे हैं बातों को लोगों के मन में उनके मन में उनका जो एक घर बन रहा है यह काफी बड़ा एक प्रसन चिन्न उठता है उन लोगों के ऊपर जोनों ने आज तक हिंदुत्वक पे टार्गेट पे टार्गेट किया है और जो काम कोई पॉलिटेसियन या फिर कोई बड़े सेलिवरिटी नहीं कर पाएं व अब आपके मन पे कुछ ऐसा विचार है जो हम किसी के सामने प्रकट नहीं कर पाएं और अगर दिरंदर सहस्त्री जी के पास जा के उसका निवारन हो जा रहा है वो साइड लॉजिकली हो या ना हो हमारा दिवां जो सोचता है उस दिवां के सोचने और वो बल जो उनके पा आ रहा है रहा है दिरंदर सहस्टारी के पास जाने से तो इसपर राड अगर लोग उनको अबाउन मान रहा तो महर्च क्या हैं हमारे सामने जिनका रूप कुछ और और बाहर कुछ और है अंदर कुछ और तो अधैं मेरे को नहीं लगता कि ऐसा कुछ But और मैं मईंहे कहता हूं कि शाय जिरेंदर शासीली के साथ सद अ попад द म्हिना हो कि हमें अपने भरुसरे पर फातावा हो कि हमने इनको थेसर अर सबसे बड़ी बात है कि यह इसू पर लोघृत को बहुंसरे सबस्क्राइब भगवान वह कहते हैं कि मेरे पास भगवान की एक सक्तिया है उनका किरपा मेरे पास है जो किरपा मेरे पास है इसलिए मैं आप लोगों का भला कर पा रहा हूं या फिर आप लोगों को ठीक कर पा रहा हूं तो अभी वह कभी भी खुद को भगवान नहीं कहते हैं भगवान का तो इसे देखा गया है वह अपना प्रचार करवाते हैं यहां तक कि वह अपना पार्ट तक बना चुके हैं मतलब एक ऐसा रहती जो खुद को भगवान बनाने के लिए खुदी सारा चीज को रच रहा है काफी ऐसे कोई हैं जो एक आटो में अपना मुर्ती को रख के वह एक स कर रहा है तो मेरे को नहीं लगता कि इसके ऊपर कुछ भी डाउट करना चाहिए या नहीं इन फ्यूचर अगर कुछ होता तो इसकी गैरेंटी तो मैं भी नहीं ले सकता हूं कोई भी नहीं ले सकता लेकिन हमारे एक सद्दाभाव इनके उपर है तो यह अटो पहना कि आप ऐसा कुछ भी नौ करें जिसे लोगों का मन या विष्वास पूटें और आक एक बड़ा रिसपोंसीौशलेटी चैनला यह नहीं अ यह इक अध्क में였 दिया है इतना टभी बिहार गोवर्मेंट्सट्न को इतना अगेंस्त जाकर भी सारी पाब्लिक ने मिलके बिहा तो क्या इन्होंने एक ऐसा चमतकार करके दिखाया है वहां पर कि लाखों की संख्या में भीड़ोगे लाश्ट में समय से पहले देरेंदर सास्त्री जी को यह कहना पड़ा कि आप लोग घर से देखें मेरे यहां पर ना है क्योंकि हम अब आपके लिए जगा यहां पर नहीं है तो यह काफी बड़ा तमाचा है जो देरेंदर सास्त्री के बीरोद में जाकर उनके बारा में अब सब कहरे थे कि पब्लिक ने दिखा दिया है कि कि वह किस के साथ है तो अगर पब्लिक ने आपका साथ दिया तो आपको भी दे ने Daci आपको भी पब्लिक साथ देना पड़ेगा ऐसा कुछ भी ना हो जिससे किसी कभी व्यक्ति का भरसा आपसे उड़े जाएंगे ऐसा काफी कोई है जो उठा सकता है या फिर बोल सकता कि काफी ऐसा कुछ हुआ नियर्बन बाबा है जो परस खोल के बैठो किरपा आ रही है अब किरपा तो हम भी परस खो सब्सक्राइब करें तो इसके लिए हम मैंनत किये जा रहे हैं करता हूं कि कभी न कभी ये चैनल भी मेरा बड़ा होगा आप लोगों के बीच हम पहुंच पाएंगे और भी काफी अच्छा अच्छा कंटेंट हम बना पाएंगे लेकिन जो बात ही है कि अगर किसी इंसान का मंग में उनके पास जाने से सर्दा भाव या पॉजिटिव एनरजी आ रहें तो मेरे को नहीं लगता कि कोई भी हर जहामें उनका सपोर्ट करने चाहिए और एक ब्रैंड हिंदुतों को लेकिवह चल रहे तो हिंदुत को सपोर्ट हम मीं करते हैं और जोर से हम भी कहते हैं क तब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो पर धन्यवाद।